हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Shama's kitchen and vlog. तो शाम हो चुकी थी और सबका मन कर रहा था कुछ पकौड़े शकौड़े, चाय वाय मिल जाए तो बड़ा मज़ा आ जाए। तो मैंने सोचा कि चलो अंडे पड़े हुए हैं तो आज अंडे के पकौड़े बनाए जाए। तो अंडे के पकौड़े तो नॉर्मल सभी बनाते हैं, लेकिन इसमें कुछ तो नया किया जाए, कुछ तो अलग किया जाए। तो मैंने क्या अलग किया चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है छः अंडे और उन्हें अच्छे से बॉईल कर लिया है। और अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक चॉपर और उसमें एक ये मीडियम साइज़ का प्याज है ना, मैं कट करके डालूंगी, उसे चॉप करूँगी बिल्कुल बारीक बारीक। अगर आपके पास चॉपर नहीं है कोई बात नहीं, हमारे दो हाथ तो बहुत है ना, उनसे अच्छे से आप चॉप कर लीजिए, बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कीजिएगा, छोटे छोटे टुकड़ों में चॉप कीजिएगा, मोटे मोटे मत कीजिएगा। क्यों मैं आगे बताऊंगी। ये देखिए बिल्कुल जैसे मुझे चाहिए थे ना एकदम बारीक, वैसे वाले चॉपर से ना चॉप हो गए। इस चॉपर से ना यही फ़ायदा बहुत अच्छा है कि प्याज बड़े अच्छे से चॉप हो जाते हैं, अच्छे लगते हैं देखने में। अब यहाँ पे ले लिया मैंने एक बाउल और उसमें डाला है मैंने तीन बड़े चम्मच से बेसन, नमक डाला है स्वाद के अनुसार, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी और दो चुटकी हींग। अच्छा, तीखा जो है ना, लाल मिर्च आप चाहें तो ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी और इसे तेज़ी से मिलाऊंगी एकदम जल्दी जल्दी से, मतलब बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, बिल्कुल जैसा आप लोगों को पसंद है ना वैसा कीजिएगा, जैसे हम अंडे के पकौड़े बनाते हैं वो। अब इसे कर देते हैं साइड। और यहाँ पे जो प्याज हमने कट किए थे ना, उसमें मैंने डाला है थोड़ा सा नमक। नमक ध्यान रखिएगा क्योंकि हमने बेसन में भी मिलाया है। और यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। इन्हें मिक्स करने के बाद अब हम इस अंडे के बीच में ऐसे कट करेंगे। कट करने के बाद जो हमारा ये प्याज है ना, उसको हम इसके अंदर भर देंगे। यही था मेरा एक ट्रिक जो मैंने आज आजमाया और काफ़ी काम आया, बहुत टेस्टी लग रहा था, बहुत ज़्यादा टेस्टी। अब इसके बीच में ना हमें हल्का हल्का सा कट करना है, बहुत ज़्यादा कट मत कीजिएगा नहीं तो अंडा हमारा टूट जाएगा। और बहुत ज़्यादा भरना भी नहीं है प्याज को, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा भरेंगे ना तो अंडा फैलने लगेगा और फ्राई करते समय टूट जाएगा। तो इसी तरीके से मैंने सारे अंडों में ना प्याज को अच्छे से भर दिया है, बहुत अच्छे से, ना ज़्यादा तीखा हुआ था ना, सब चीज़ बहुत बराबर से हुआ था और बड़े मज़े का बना था। मैं यकीन मानिए अब मज़ा आ गया, मतलब शाम का नाश्ता जो था ना चाय के साथ, बहुत मज़ा आया। तो यहाँ पे करते करते सारे देखिए देखने में ही कितने प्यारे लग रहे हैं। अब इसके बाद मैंने एक कढ़ाई में डाल दिया है ऑयल। आप चाहे तो भरपूर ऑयल डाल के डीप फ्राई, जो बिल्कुल ही फुली फ्राई होता है ना, वो भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे बेसन जो हमारा घुला हुआ था उसके अंदर सारे अंडे जो है मैं डाल रही हूँ, जितने भी इसके अंदर आ रहे हैं। वन बाय वन करके भी आप लोग डाल सकते हैं, वो मैं ऐसे ही डाल दी हूँ, बस जगह थी तो इसलिए डालते जाओ डालते जाओ। तेल हमारा जो है ना बहुत अच्छे से गर्म हो गया। गर्म होने के बाद बिल्कुल जब बहुत अच्छे से गर्म हो गया ना, मैंने इसमें डाल दिया है हमारा बेसन वाला अंडा।
अंडा डालने के बाद उसे अच्छे से मैंने फ्राई कर लिया, बहुत ज़्यादा क्रंची हो गया था, बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी हुआ था। इसके बीच में जो ये प्याज का कॉम्बिनेशन आ रहा था ना, वो बहुत प्यारा लग रहा था और खाने में बहुत मज़ा आया, सबने यूं ही ख़त्म कर दिया। इसी तरीके से मैंने सारे अंडों को जल्दी जल्दी से फ्राई कर लिया और टाइम भी नहीं लगा और काफ़ी अच्छा नाश्ता हमारा तैयार हो गया, मतलब महंगा नाश्ता <laughs> तैयार हो गया। और इसी के साथ मेरे चैनल को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।